इंडियन टोनर्ट्स एंड डेवलपर्स एक बैत्रिन क्वालिटी कंपनी अगैन और इस कंपनी को मैं पहले नहीं दे पारा था क्योंकि यह 200 करोड के मार्केट कैप के नीचे थी और फिर अब धीरे धीरे यह अच्छा गाजा परफॉर्म करने लगा और कुछ फोटो कॉपि और यह सबसे रिलेटेड स्टॉक था तो मैंने इस स्टॉक को थोड़ा सा कम रेकमेंड किया रीजन बिंग की ठीक है लॉक अनलॉकिंग थोड़ा यह सब चल रहा था तो अनलॉकिंग थीम के इसाब से दू और अब जब सारी चीज़े एक्दम नॉर्मल हो गई है यह कंप यह इन लेजर प्रिंटर और यूज दिजिटल मशीन में जो टोनर्स लगते हैं तो इस तरीके का यह कंपनी का काम बहुत बढ़ा है और बहुत पुरानी यह जैसा कि मैंने कहा और आप यह देखें कि सबसे इंपॉर्टेंट्ली इनकी दो यूनिट्स है रामपूर में जह इसका पूरा नाम है वहाँ से यह कंपनी है और दो यूनिट्स है इनकी सितारगेंज उत्राखंड और वहाँ पे और अब यह देखें मैं इनकी फंडामेंटल्स पे बात करता हूं मैं तो तेरे के पी मर्टिपल पे स्टॉक है डिविडेंट बहुत बढ़िया देती है 1.61 का डिविडेंट इंड है और प्राइस चुबॉक वैल्यू जो कि आप इमपॉर्टेंट यह है कि हुटी कंपनी होते है तो रेटिंग देखना जरूरी है तो जीरो डेट कंपनी है और साथ में रिजर्ब को देखना जरूरी है जो कि बुउक वैल्यू अगर देखते हम तो तो 1.28 का ही book value है, मतलब जो समान दिख रहा है, जो भाव दिख रहा है, वो almost चोंच में कमपनी के पूराने कमाईवे पैसे भी दिख रहे हैं, अब मैं September के quarterly results से बहुत जबर्दस confidence आया मुझे, कि धाई करोड का pad था पिछले September में 2.56, उसके सामने इस September में 5.15 crore, तो यानि क double profits हुआ है, और top line जो है देखिए, अब 200 crore की company है, 16 crore का pad company, TTM business पे कमाई है, और मुझे लगता है कि जिस तरीके का कारोबार और फैलेगा, और जिस तरीके से company का management और efficiencies बढ़ा रहे, क्योंकि मुझे इनकी margins भी बहुत बढ़िया लगी, OPM margins और net profit margins, 20% की OPM margin पे company काम करत है, और फिर मैं देख रहा था, promoters की shareholding तो around 69-70% और जो public shareholding है, उसमें भी कुछ renowned investors entry लिये हैं, जिससे और confidence आता है, so I feel कि अच्छी कासी company, अच्छा fundamentals, zero debt company और अच्छी growth वाली company को इस stock को बिल्कुल in levels पे लेना चाहिए, और सबसे importantly यह अगर पिछले एक साल में देखे बहुत ज़्यादा profit की growth नहीं रही है stock price में, इसलिए मुझे और confidence आते है, यह stock यहां से बहुत अच्छा perform करेगा, और उपर के level से 220 का दिखाया हुआ है, उसके सामने ठिक ठाक से levels है, तो मेरे इसाब से यह stock आराम से 230 का पहला target, 250 का दूसरा target खरीजना चीए, और 320 रुप